Welcome to WebLine Monsta Slayer chapter 16। Goblin को मारने के बाद ह्यून को और यूजोंग को काफ़ी सारी चीज़ें मिलती हैं, जिसमें से कुछ आर्मर होते हैं तो कुछ स्वॉर्ड होती है और उनमें से कुछ लिक्विड की चीज़ें और मशरूम होते हैं, जिसे खाकर वो अपनी हेल्थ बढ़ा सकते हैं और मैजिक गेन कर सकते हैं। ह्यून तभी वहाँ पर एक चीज़ को ढूंढ रहा होता है और उसे देखकर कहता है, हाँ मुझे मिल गया ये। दरअसल ये एक लिक्विड होता है। इस लिक्विड की मदद से आप अपने मैजिक की इफेक्ट को 20% तक बढ़ा सकते हो और ये हमेशा के लिए रहेगी। इसके अलावा इसकी मैजिक की रिकवरी भी आप 20% तक बढ़ा सकते हो। ये काफी अच्छा और मजेदार आइटम था। यूजोंग कहता है कि मुझे भी वो एक चाहिए। ह्यून कहता है कोई बात नहीं, ले लो, लेकिन मेरे लिए भी थोड़ा बचा कर रखना। यूजोंग कहता है हाँ हाँ, अब मैं इतना भी बुरा नहीं हूँ। ह्यून उस लिक्विड को पी जाता है। लिक्विड को पीने के बाद उसकी मैजिक की इफेक्ट 20% तक बढ़ जाती है और उसका रिकवरी मैजिक भी 20% तक बढ़ जाता है। ह्यून कहता है हाँ ये सच में काम कर रहा है। तभी वो यूजोंग की आवाज सुनता है। ह्यून यहाँ पर देखो, ये कितना अच्छा है ना। तभी हम यूजोंग को देखते हैं जिसने अपनी स्वॉर्ड के एक ही स्ट्राइक में ट्री को काट दिया होता है। यूजोंग कहता है ये काफी अमेजिंग स्किल है। दरअसल इस स्किल की मदद से हम अपनी स्वॉर्ड की एनर्जी को बढ़ा सकते हैं। ये सी रैंक का है और इसकी मदद से आप अपनी स्वॉर्ड के अंदर एक्स्ट्रा शार्पनेस और मैजिक को ऐड कर सकते हो। यूजोंग देखकर कहता है कि यहाँ पर काफी सारी चीजें हैं, यहाँ पर मशरूम है और एक बुक भी है। इस बुक से क्या होगा मुझे कुछ भी नहीं पता। ह्यून कहता है कि यहाँ पर जितनी भी चीजें हैं वो बहुत ही कीमती हैं, इसी वजह से मैं इस गोल्ड गॉब्लिन को पकड़ना चाहता था ताकि मुझे ये स्किल मिल सके। ये स्किल बहुत ही अच्छी है। और इसके अलावा ह्यून को काफी सारी एबिलिटी मिलती है, जिसमें से एक एबिलिटी उसकी स्वॉर्ड में लग जाती है, उसकी शार्पनेस बढ़ जाती है। एंड अब ह्यून मैजिक स्टोर भी यूज कर सकता है। हाँ, लेकिन नीचे लिखा होता है कि ये एक ही बार यूज कर सकता है। यूजोंग कहता है ह्यून तुम पहले से ही बहुत अच्छा डिसाइड करते हो, जैसे कि तुमने व्हाइट डोर चूज नहीं किया बल्कि रेड डोर चूज किया, और यहाँ पर भी तुम्हें पता था कि हमें गोल्ड गॉब्लिन को पकड़ना है ताकि हमें ये सारी चीजें मिल सके। मुझे तो ऐसा लगता है कि तुम्हारे पास कोई जादू या स्किल है जिसकी मदद से तुम फ्यूचर देख सकते हो। ह्यून सोच रहा होता है यूजोंग तुम सच कह रहे हो, मेरे पास वो डायरी है जिसकी मदद से मैं फ्यूचर देख सकता हूँ। ह्यून कहता है अब यूजोंग बस भी करो, अब हमें उस प्लेयर को मजा चखाने जाना है, अब जल्दी चलो। यूजोंग कहता है लेकिन हमें कहाँ जाना है, तुम किसकी बात कर रहे हो? ह्यून कहता है कि तुम्हें पता होना चाहिए। इतना कहकर ह्यून जाने लगता है। यूजोंग कहता है लेकिन मुझे क्या पता कि तुम किसकी बात कर रहे हो। अब आगे हम देखते हैं कि ह्यून और यूजोंग दोनों सही टाइम पर पहुंच चुके होते हैं। इस तरफ दो ह्यून और सेंगसू दोनों काफी सारे टीममेट्स को मार डालते हैं। सेंगसू कहता है कि तुम्हें क्या लगता है कि हम ये क्यों कर रहे हैं, हम ये सरवाइव करने के लिए कर रहे हैं। यूजोंग गुस्से में होता है, वो कहता है कि तुम किसी को मारकर सरवाइव कैसे कर सकते हो, और वो भी इतनी आसानी से तुमने कैसे कह दिया, मुझे तो तुम पर विश्वास नहीं होता। सेंगसू कहता है कि तुम जैसे डरपोक को पता है कैसे सरवाइव करना है, और फिर हंसने लगता है। इस तरफ हम देखते हैं कि लड़ाई शुरू हो चुकी होती है, काफी सारे प्लेयर भागने लगते हैं। दोह्युन ये देखकर कहता है कि हे तुम लोग कहाँ जा रहे हो? एंड तभी दोह्युन के रास्ते पर ह्यून आ जाता है और ह्यून कहता है कि तुम्हें मेरे साथ लड़ना होगा। दोह्युन हंसते हुए कहता है कि तुम इतने श्योर क्यों हो, क्या तुम्हारे पास कोई लाइफ लाइन है जिसे तुम इस्तेमाल कर सकते हो? ह्यून कहता है कि ये तुम क्या कह रहे हो, मेरे पास ऐसा कुछ भी नहीं है, लेकिन मेरे पास एक चीज है। फिर दोह्युन ह्यून की तरफ देखता है। ह्यून कहता है स्किल। ये सुनकर दोह्युन को बहुत ही ज्यादा गुस्सा आ जाता है और कहता है कि मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा, आज मैं तुम्हें यहीं पर मार डालूंगा। एंड फिर दोह्युन उसके पीछे जितने भी प्लेयर खड़े होते हैं उन सभी को कहता है कि हे तुम लोग क्या कर रहे हो, इन सभी को मार डालो। इस तरफ सभी प्लेयर काफी डरे हुए होते हैं। दोह्युन को बहुत ही गुस्सा आ रहा होता है, इसी वजह से वो पहली स्ट्राइक करता है, लेकिन ह्यून उसके स्वॉर्ड के अटैक को डॉज कर देता है और उसे रोक देता है। दोह्युन अंदर ही अंदर सोचता है कि ये कैसे हो सकता है, ये इम्पॉसिबल है, क्या इसकी स्किल मेरे से बेटर है? नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, ये देखने से तो कमजोर लगता है, क्या ये सच में इतना ताकतवर है? अब हम ह्यून को देखते हैं जो कि अपनी स्वॉर्ड की एक ही स्ट्राइक में दोह्युन को हरा देता है। एंड फिर हम जोंगयू और किसी दूसरे प्लेयर को ह्यून के पास आता हुआ देखते हैं, लेकिन जब जोंगयू अटैक करने वाली होती है तब उसकी स्वॉर्ड को कोई बीच में ही रोक देता है। दरअसल वो यूजोंग था। यूजोंग कहता है कि क्या तुम मेरे बारे में भूल गई थी? जोंगयू गुस्से में होती है, वो कहती है मेरे रास्ते से हटो। इस तरफ हम देखते हैं कि ह्यून एक के बाद एक प्लेयर को मारता रहता है और ये सब कुछ दूर से सेंगसू देख रहा होता है। सेंगसू ये पहली बार देख रहा होता है, वो डर रहा होता है, वो सोच रहा है कि शायद मैं भी मर जाऊंगा, मुझे यहाँ से भाग जाना चाहिए। इसी तरह Monsta Slayer का चैप्टर 16 यहीं पे फिनिश्ड होता है। अगर आपको जानना है कि स्टोरी में आगे क्या होगा तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिए। मैं मिलूंगा कल आपसे साढ़े छह बजे। Bye bye.